नमस्कार, आज हम बात करेंगे सिंपल एसी Circuit की। एसी Circuit में बहुत से एलिमेंट्स हो सकते हैं। बहुत से Circuit ऐसे होते हैं जिन जिनमें केवल रेजिस्टेंस होता है और उसमें एसी करंट पास होता है। दूसरा Circuit हो सकता है कि केवल इंडक्टेंस हो या केवल कैपेसिटेंस हो या इनका कोई कॉम्बिनेशन हो, मीन्स रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस का मिलाकर Circuit बना हो, रेजिस्टेंस और कैपेसिटेंस के साथ मिलकर बना हो, या एल सी आर प्रेरकत्व भी हो, संधारित्र भी हो और प्रतिरोध भी हो। आज मैं सबसे पहले बात करूँगा एक ऐसे Circuit की जिसमें केवल रेजिस्टेंस है, केवल आर है। और जब एक एसी Circuit होता है तो एसी करंट उसमें पास होता है। एसी करंट जैसे मैं आपको अगर बताएँ तो एसी करंट क्या होगा कि समय के साथ साथ चेंज होता है और समय के साथ साथ एक चक्कर के दौरान दो बार जीरो होता है और दो बार मैक्सिमम होता है, जैसा कि आपके सामने शो हो रहा है। आप देखिए कि ये करंट जो मैंने आपके सामने शो किया, करंट जीरो है, फिर कुछ समय बाद एक मैक्सिमम वैल्यू तक पहुँचता है और फिर मिनिमम वैल्यू जीरो हो जाता है। उतने ही समय बाद फिर से मैक्सिमम होता है अपोजिट डायरेक्शन में और फिर से जीरो हो जाता है। Alternating करंट एक ऐसा करंट है जो समय के साथ साथ जिसकी डायरेक्शन भी चेंज होती है और जिसका मैग्नीट्यूड परिमाण भी चेंज होता रहता है। अब एक Circuit है और उसमें केवल रेजिस्टेंस लगा है, तब वोल्टेज और करंट दोनों सेम फेज में रहते हैं। सेम फेज मीन्स समान कला का अर्थ क्या है कि केवल आर वाले परिपथ में विभवांतर और धारा दोनों समान कला में होते हैं, या मैं कह सकता हूं कि दोनों के बीच कलांतर शून्य होता है। सेम फेज होने का अर्थ क्या है और फेज डिफरेंस जीरो होने का अर्थ क्या है, ये दोनों एक ही बात है। फेज डिफरेंस जीरो होने का अर्थ है कि जब करंट जीरो है, पोटेंशियल डिफरेंस वोल्टेज भी जीरो होगा, और जब वोल्टेज डिफरेंस मैक्सिमम है तब करंट भी मैक्सिमम होगा। फिर से वोल्टेज डिफरेंस जीरो होता है, करंट भी जीरो होगा, यानी दोनों साथ साथ चलते हैं। जैसे सेना के जवान जब कदम मिलाकर चलते हैं तो आपको उनके बीच कोई फेज डिफरेंस नहीं होता। जैसे फेज डिफरेंस मीन्स दोनों के सभी सभी जवानों के कदम एक साथ ऊपर उठते हैं और सभी जवानों के कदम एक साथ जो है जमीन को टच करते हैं। जैसे छोटे बच्चे जब पीटी करते हैं क्लास में, सिक्स सेवन एट के बच्चे बहुत सुंदर लगते हैं पीटी करते हुए, तो जब वो पीटी करते हैं तो उनके हाथ एक साथ मूवमेंट करते हैं, है ना। हम कहते हैं कोई फेज डिफरेंस नहीं, कोई भी फेज डिफरेंस नहीं। जब एनसीसी के कैडेट्स जब परेड करते हैं तब भी उनके कदम ताल, उनके जो मूवमेंट होते हैं उनमें कोई फेज डिफरेंस नहीं होता। तो अब आप मान लीजिए कि जैसे केवल Circuit में अगर रेजिस्टेंस है, प्योर प्रतिरोध है केवल, तब वोल्टेज डिफरेंस और करंट के बीच कोई फ़ेज़ डिफरेंस नहीं होता या उनके बीच फ़ेज़ डिफरेंस ज़ीरो होता है और वो सेम फ़ेज़ में होते हैं। फ्रीक्वेंसी चेंज करने पर, आप देखिए मैं थोड़ा Circuit की फ्रीक्वेंसी चेंज करता हूँ। फ्रीक्वेंसी मैंने बढ़ा दिया Circuit का। फ्रीक्वेंसी चेंज करने से क्या हो रहा है, देखो जल्दी जल्दी एक तरंग सी भाग रही है है ना? परंतु हो वही रहा है, एक साइकिल के दौरान दो बार मैक्सिमम, दो बार मिनिमम। और आप देखिएगा ध्यान से, रेजिस्टेंस पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ रहा है। एट ओम है, चाहे एट ही ओम रहेगा, चाहे मैं नीचे से ऊपर फ्रीक्वेंसी कितनी घटा दूँ और कितनी भी बढ़ा दूँ। आप देख लीजिएगा। रेजिस्टेंस क्या होता है? जब कोई Circuit है उसमें करंट फ्लो होता है तो करंट के मार्ग में जितना अवरोध लगता है, जितनी बाधा उत्पन्न होती है, उसे उस Circuit का रेजिस्टेंस कहते हैं। अगर मैं क्या करूँगा, अगर देखिएगा रेजिस्टेंस की वैल्यू बढ़ा दूँगा Circuit में, आप देखिएगा करंट I आई की वैल्यू घटती जाएगी। जितना रेजिस्टेंस बढ़ता जाएगा उतना ही करंट की वैल्यू घटती जाएगी। रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, करंट कम होगा। तो आज हमने सीखा आ, केवल एक एसी Circuit, एक ऐसा एसी Circuit जिसमें केवल रेजिस्टेंस लगा था। और जब एसी Circuit में केवल रेजिस्टेंस लगा होता है तब विभवांतर और धारा, वोल्टेज डिफरेंस और करंट के बीच कोई फ़ेज़ डिफरेंस नहीं होता, दोनों समान कला में होते हैं, दोनों सेम फ़ेज़ में होते हैं। और सेम फ़ेज़ का अर्थ मैं दोबारा बता देता हूँ, जैसा कि पिक्चर से क्लियर है कि दोनों देखिए साथ साथ चल रहे हैं, हम साथ साथ हैं। मीन्स अगर अधिकतम है तो देखिएगा इस स्पॉट पर दोनों वोल्टेज डिफरेंस और करंट दोनों मैक्सिमम है, फिर दोनों घटने लगे, साथ साथ घट के ज़ीरो हुए, फिर बढ़ के मैक्सिमम हुए, फिर घट के साथ साथ ज़ीरो हुए, फिर ऐसे यही सेम प्रोसेस हम साथ साथ हैं। यानी हम याद रखेंगे, कहाँ पर हम याद रखेंगे कि अगर केवल केवल रेजिस्टेंस है तो उसका अर्थ है वोल्टेज डिफरेंस और करंट साथ साथ हैं, उनके बीच कोई भी फ़ेज़ डिफरेंस नहीं होता है और रेजिस्टेंस के ज़्यादा होने से करंट की वैल्यू कम होती है।